ipl 2023 का 5th मैच और हाई प्रोफाइल मैच जो कि rcb versus mi Bangalore versus Mumbai के बीच खेला जाएगा। महामुकाबला है भाई मेरे, और वीडियो को मिस मत करना क्योंकि इस वीडियो में सारे अपडेट, सारे मैच रिलेटेड आपको दूंगा। आरसीबी एमआई के मैच में क्या होने वाला है, क्या यहाँ का पिच रिपोर्ट है, साथ में आपको ड्रीम इलेवन में जो इंटरेस्टेड है उनको भी दूंगा। प्रेडिक्शन से रिलेटेड सारे इंक्वायरी यहाँ पे आपको सॉल्व होने वाले हैं। तो भाई मेरे सबसे पहले बता दूं, मुंबई इंडियंस पिछला सीजन पिछला सीजन क्वालिफाई नहीं कर पाई थी और टेंथ पोजीशन पे थी, और जहां बैंगलोर ने क्वालिफाई करके एलिमिनेटर मैच हारा था। और इस सीजन इस सीजन बैंगलोर भी काफी यहाँ पे डोमिनेट वाली टीम दिख रही है। और आपको बता दें कि सबसे पहले तो आप, आप यहाँ पे देख सकते हो जो कि 2 अप्रैल संडे को मैच खेला जाएगा, 7:30 पीएम इंडिया स्टैंडर्ड टाइम पे खेला जाएगा, एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बैंगलोर में मैच खेला जाएगा। लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट में मिल जाएगा, आपको ये मैच ओपन कराया जाएगा। मेरे टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन होइएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट में भी है, दोनों जगह पिन किया हुआ है, कहीं भी आप क्लिक करके ज्वाइन हो रहा है। मेरे फर्जी टेलीग्राम, मेरे नाम से बहुत फर्जी टेलीग्राम मार्केट में आ चुके हैं, तो बच के रहिएगा, लिंक से ही ज्वाइन होइएगा। बाकी ये मेरा WhatsApp नंबर है, ये नंबर मेरी पहचान है, ध्यान में रखिएगा। नंबर पे किसी प्रकार डाउट हो, किसी प्रकार इंक्वायरी हो, इस नंबर पे कॉन्टेक्ट कर लेना। क्लियर वेदर रहने वाला है, बारिश नहीं होगी जहां मैच होने वाला है चिन्नास्वामी में। बात करेंगे दोस्तों हेड टू हेड, दोनों टीम यानी कि टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स अगर देखोगे दोनों टीम की 32 मैच दोनों टीम ने अभी तक खेला है और काफी सबसे ज्यादा दो ही टीम खेलती है, एमआई सीएसके, एमआई आरसीबी, यही तीनों टीम सबसे ज्यादा मैच अभी तक आईपीएल हिस्ट्री में खेल चुकी है। तो 32 मैचों में से 13 आरसीबी ने जीता है, 19 यहाँ पे एमआई। एमआई काफी डोमिनेट करते हुए नजर आ रही है। जहां बात करेंगे 13 में से 6 फर्स्ट बैट और 7 सेकेंड बैट आरसीबी ने जीता है। वही एमआई की बात करें 19 में से 10 सेकेंड बैट और नौ सक-, दस फर्स्ट बैट और 9 सेकेंड बैट पे मैच जीता है। लास्ट पांच मैच, लास्ट पांच मैच आरसीबी 4 मैच जीत के आ रही है एमआई के अगेंस्ट। हेड टू हेड अगर इस वेन्यू की बात करें, इस पिच पे टोटल 10 मैच खेले जा चुके हैं, 10 में से मात्र आरसीबी ने 2 जीता है, एमआई ने 8 जीता है। काफी यहाँ पे वो भी 2 फर्स्ट बैट पे आरसीबी ने जीता है। काफी इस पिच पे डोमिनेट कर, करती आ रही है एमआई, देख सकते हो 80% विनिंग रेशियो है इस पिच पे। पिच रिपोर्ट हम बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे टोटल 115 मैच इस पिच पे अभी तक हो चुके हैं टी ट्वेंटी आईपीएल के, और यहाँ पे 52 फर्स्ट बैट और 61 सेकेंड बैट जीती है, 2 टाई रहा है, 164 का एवरेज स्कोर रहा है। आरसीबी ने 263 रन बनाया है, 82 पे 10 आरसीबी के नाम ही है इस पिच पे। अगर स्कोरिंग पैटर्न पे भी ध्यान दो, बिलो 150 36 मैचों में, 150 से 69 31 मैचों में, 170 से 89 21 मैचों में, 190 अबव 27 मैचों में।
इस पिच पे, इस पिच पे हमेशा हाई स्कोरिंग इनकाउंटर कॉमन है यहाँ पे देखना। और यहाँ पे देख सकते हो शॉर्ट बाउंड्री है, कोई बाउंड्री भी लंबी नहीं है। Chinnaswamy stadium high scoring run के लिए जाना जाता है। और यहाँ पे, यहाँ पे जो भी मैच होता है डेफिनेटली ज्यादा चांस रहता है 60% मैच यहाँ पे 600 और 180-90 प्लस आसानी से इस पिच पे लगता है स्कोर। बाकी यहाँ पे देख सकते हो बैटिंग फ्रेंडली है, चेसिंग पिच रहेगा, 175 प्लस एक्सपेक्टेड स्कोर है इस मैच में। टॉस विनर चेस करना यहाँ पे पसंद करना चाहेगा, पेसर फ्रेंडली होगा, बाउंस है पिच पे और पेस को यहाँ पे ज्यादा मदद मिलेगी स्पिन के अगेंस्ट। अगर स्पिन का कंपेरिजन करोगे, स्पिन और पेसर में सबसे ज्यादा विकेट यहाँ पे पेसर लेते हुए नजर आएंगे। अगर हम रिसेंट फॉर्म की बात करेंगे, रिसेंट फॉर्म आरसीबी और एमआई की, तो लास्ट, लास्ट आरसीबी मैच हार के आ रही है, लास्ट 5 में से 3 मैच, और लास्ट 5 में से 3 मैच दोनों टीम जीत के आ रही है। बाकी यहाँ पे देख सकते हो टीम न्यूज आरसीबी की तरफ से फाफ डु प्लेसी स्क्वाड को लीड करेंगे, विल जैक रूल्ड आउट है, इनकी जगह मिचेल ब्रेसवेल न्यूजीलैंड के ऑलराउंडर को लाया गया है। वानिंदु हसरंगा न्यूजीलैंड सीरीज में बिजी है नेशनल ड्यूटी पे, तो ये अभी नहीं खेलेंगे ये मैच। बाकी रोहित शर्मा स्क्वाड को लीड करेंगे एमआई को, बुमराह रूल्ड आउट है तो संदीप शर्मा को लाया गया है, जय रिचर्डसन भी रूल्ड आउट है। प्लेइंग 11 पर फोकस करूंगा, प्लेइंग 11 आप देख सकते हो यहाँ पे आरसीबी की तरफ से, जो कि देख सकते हो फाफ डु प्लेसी और रजत पाटीदार भी अभी न्यूज आ रही है कि अवेलेबल नहीं रहेंगे इस मैच में, तो अनुज शर्मा या महिपाल लोमर आ सकते हैं। और कहीं ओपनिंग अगर पेयर देखो तो फाफ डु प्लेसिस और विराट कोहली आ सकते हैं इस मैच में। ग्लेन मैक्सवेल रहेंगे, मिचेल ब्रेसवेल, दिनेश कार्तिक, सज्जाब अहमद, हर्षल पटेल, करण शर्मा या सिद्धार्थ कौल, सिराज, जॉस हेजलवुड। देखो इंपैक्ट प्लेयर रूल आ गया है, इंपैक्ट प्लेयर रूल आपको मालूम है, एक प्लेयर को रिप्लेस, एक प्लेयर रिप्लेस हो सकता है मैच में, तो जो कि इंपैक्ट प्लेयर रूल में जो कि आपको हो सकता है लोमरोर हो सकता है, फिन एलन हो सकता है, डेविड विली हो सकते हैं। बाकी एमआई की प्लेइंग 11 देखने को मिलेगा, रोहित शर्मा यहाँ पे खेलते हुए नजर आएंगे जो कि कैप्टन है, ओपनिंग करते करेंगे ईशान किशन के साथ, Surya Kumar Yadav, Dewald Brevis, Tilak Varma, Cameron Green, Cameron Green यहाँ पे मुंबई इंडियंस के सबसे महंगे खिलाड़ी, Tim David, Piyush Chawla, Jofra Archer, Sandeep Warrier, Hrithik Shokeen. अगर टीम एनालिसिस देखोगे, देखोगे तो आ, यहाँ पे एमआई के पास, पहले एमआई का कर लेते हैं, एमआई के पास काफी यहाँ पे हीटा बैट्समैन है, स्टेबल बैट्समैन नहीं दिख रहे हैं। और वही बात करें सूर्य कुमार यादव भी कुछ मैचों में और ईशान किशन लास्ट कुछ मैचों का रिकॉर्ड देखोगे, टी ट्वेंटी मैच या फिर ओडीआई मैच, काफी फ्लॉप बैट्समैन साबित हुए हैं अभी तक। वही मुंबई इंडियंस की बात करें, बॉलिंग जसप्रीत बुमराह के रूल्ड आउट होने के बाद इनकी बॉलिंग अटैक थोड़ी वीक हो गई है।
बाकी यहाँ पे बॉलिंग का बॉलिंग उतना अच्छा दिख नहीं रहा है मुंबई इंडियंस का। वही बात करें आरसीबी एज कंपेयर अगर मुंबई से कंपेयर करें तो बॉलिंग अटैक काफी अच्छा है। सिराज और हर्षल पटेल दो पेसर है और इस पिच पे पेसर चलने वाले हैं। बाकी जॉस हेजलवुड भी अच्छे पेसर हैं, यहाँ पे विकेट लेते हुए नजर आएंगे। ग्लेन मैक्सवेल फॉर्म में बहुत बहुत दिनों बाद क्रिकेट में वापसी किए हैं, तो फॉर्म में अभी ग्लेन मैक्सवेल भी नहीं दिख रहे हैं। बाकी बैटिंग ऑर्डर काफी अच्छा है, काफी बैलेंस आरसीबी का दिख रहा है एज कंपेयर मुंबई इंडियंस। और मुंबई इंडियंस यहाँ पे फेवरेट आपको दिख, आरसीबी यहाँ पे फेवरेट दिख सकती है। की प्लेयर देखोगे इंपॉर्टेंस है, फैंटेसी पिक लेते हो तो आप देख सकते हो फाफ डु प्लेसिस दस में से तीन सौ चौदह मैच, लास्ट दस मैचों में दो सौ बाईस रन। विराट कोहली, हर्षल पटेल दस में से तेरह विकेट। सिराज भी अच्छे फॉर्म में है, जॉस हेजलवुड भी अच्छे फॉर्म में, अपने टीम में जरूर पिक करना। एमआई की बात करें, Rohit Sharma, Tim David, Jofra Archer, ये तीनों प्लेयर हैं मुंबई की तरफ से काफी फॉर्म में दिखेंगे। आपको मैच में किसी का डाउट हो, कुछ पूछना हो तो मेरा WhatsApp number nine three one nine four zero nine five two five WhatsApp number contact कर लीजिएगा। बाकी टेलीग्राम पर मत ज्वाइन होइएगा, आपको अपडेट वहां पे मिलेगा। ड्रीम इलेवन टीम बना लेते हैं, जहां देख सकते हो ईशान किशन और दिनेश कार्तिक काफी काफी अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं, आप इनको जरूर पिक कीजिएगा। और बैटिंग ऑर्डर में आप देख सकते हो रजत पाटीदार को अनअवेलेबल दिखा रहा है, इसलिए मैं ड्रॉप किया हूं। और रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्यकुमार और फाफ डु प्लेसिस चार बैट्समैन लेना। और आप चाहो तो टीम डेविड है, लेकिन टिम डेविड कुछ खासा परफॉर्मेंस नहीं दिखा है टी ट्वेंटी में, तो ड्रॉप करके चलना। ग्लैन मैक्सवेल और कैमरन ग्रीन दो ऑलराउंडर ले रहा हूँ। जोफ्रा आर्चर, हर्षल पटेल और मोहम्मद सिराज। जॉस हेजलवुड का भी न्यूज आ रही है कि अनअवेलेबल रहेंगे, तो ध्यान में रखिएगा। ये आप टीम प्रीव्यू ले लीजिए, जो कि देख सकते हो रोहित शर्मा और फाफ डु प्लेसिस को मैं वॉइस कैप्टन बना रहा हूँ। बाकी अपडेट आपको अपडेट मैं अपने ड्रीम इलेवन वाले टेलीग्राम पे दे दूंगा, ड्रीम इलेवन टीम से रिलेटेड, तो वहां पे जरूर ज्वाइन हो जाए, क्योंकि मैच पहला मैच है दोनों टीम का आईपीएल का, तो बहुत सारे चेंजेस होंगे, प्लेइंग इलेवन भी चेंजेस हो सकते हैं। कुछ प्लेयर अभी भी धीरे धीरे न्यूज आ रहा है, रूल्ड आउट हो रहा है, या कुछ अनअवेलेबल जैसे जॉस हेजलवुड का भी देख सकते हो। तो आप मेरे टेलीग्राम पे अपडेट लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में आपसे।